HDFC AMC का दो महीने में बयालीस परसेंट बढ़ा शेयर, जून तिमाही के नतीजों के बाद अब क्या करें निवेशक। HDFC AMC share price. HDFC AMC ने जून तिमाही में अपने asset under management AUM, systematic transaction और मार्केट शेयर बढ़ोतरी से एनालिस्ट्स को प्रभावित किया है। हालांकि ब्रोकरेज फर्मों का मानना है कि स्टॉक्स पहले ही इन सभी सकारात्मक खबरों के चलते ऊपर चढ़ चुका है। दूसरी ओर जून तिमाही में HDFC AMC की रेवेन्यू यील्ड में गिरावट आई, जो निवेशकों के लिए निराशाजनक रही। HDFC AMC share price. HDFC AMC ने जून तिमाही में अपने asset under management AUM, systematic transaction और मार्केट शेयर बढ़ोतरी से एनालिस्ट्स को प्रभावित किया है। हालांकि ब्रोकरेज फर्मों का मानना है कि इसके शेयर में पिछले दो महीनों में आई बयालीस प्रतिशत की उछाल से ऐसा लगता है कि स्टॉक्स पहले ही इन सभी सकारात्मक खबरों के चलते ऊपर चढ़ चुका है। HDFC AMC के शेयर मंगलवार 25 जुलाई को दोपहर दो बजे के करीब एनएसई पर शून्य दशमलव एक पाँच परसेंट की तेजी के साथ दो हज़ार पाँच सौ एक दशमलव दो शून्य रुपये के भाव पर कारोबार कर रहे थे। जून तिमाही में HDFC AMC की रेवेन्यू यील्ड में गिरावट आई, जो निवेशकों के लिए निराशाजनक रही। कॉम के प्रतिशत के रूप में कंपनी की रेवेन्यू यील्ड सालाना आधार पर तीन आधार अंक गिरकर सैंतालीस दशमलव तीन बीपीएस हो गई। कॉम का यहाँ मतलब क्वार्टरली औसत एसेट्स अंडर मैनेजमेंट से है। बीओबी कैपिटल, बॉब कैपिटल के एनालिस्ट्स ने बताया कि एयूएम बढ़ने पर यील्ड्स में गिरावट जारी रहेगी, क्योंकि नियम कहते हैं कि एयूएम में बढ़ोतरी से टोटल एक्सपेंस रेशियो आधार पर में गिरावट आएगी। उदाहरण के लिए HDFC balanced advantage fund under management AUM मार्च में एक दशमलव पाँच प्रतिशत टीआर के साथ बावन हजार करोड़ रुपए था। जून के अंत में एयूएम बढ़कर सत्तावन हजार करोड़ रुपए हो गया, जिसके चलते टीईआर घटकर एक दशमलव चार सात प्रतिशत रह गया, जो केवल एयूएम में बदलाव के कारण शून्य दशमलव तीन फीसदी की गिरावट है। टोटल एक्सपेंस रेशियो मतलब है कि एक निवेशक को अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करने के लिए फंड को कितनी राशि का भुगतान करना होगा। HDFC AMC का कॉम जून तिमाही में चार दशमलव आठ पाँच लाख करोड़ रुपए रहा, जो इसके पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही में चार दशमलव एक पाँच लाख करोड़ रुपए था। यह कॉम के हिसाब से म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री फीसदी मार्केट शेयर है। HSBC HSBC के एनालिस्ट्स ने बताया कि HDFC AMC तिमाही आधार पर एयूएम में अपनी बाजार हिस्सेदारी शून्य दशमलव एक शून्य आधार अंक बढ़ाने में कामयाब रही। हालांकि इनकम यील्ड्स पर दबाव को लेकर चिंताएं हैं, जिसके चलते एयूएम बढ़ोतरी की तुलना में अर्निंग ग्रोथ हो सकती है। HSBC ने दो हज़ार तीन।
रुपये प्रति शेयर के लक्ष्य के साथ स्टॉक पर होल्ड रेटिंग दी है। दूसरी ओर बीओबी कैपिटल ने स्टॉक पर अपना टारगेट प्राइस होल्ड रेटिंग के साथ पहले के एक हजार नौ सौ छियालीस रुपये से बदलकर दो हजार चार सौ पैंतालीस रुपये कर दिया है।